हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सौम्या, Somya's Kitchen में आपका स्वागत है। आज बना रहे हैं रोज़ मठरी, जो कि झटपट बन जाती है। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं मठरी, जिसको कि हम महीने भर डेढ़ महीने तक रख सकते हैं। देख करके सभी का मन करेगा खाने का। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं रोज़ मठरी। तो मठरी बनाने के लिए मैंने ये लिया है हाफ कप आटा और एक कप मैदा ली है। नमक डालेंगे टेस्ट के अनुसार, करीब थ्री फोर टी स्पून नमक डाला है मैंने। वन फोर टी स्पून के करीब अजवाइन डालेंगे। टू टेबल स्पून के करीब ऑयल डालूंगी और मिक्स करूंगी। अगर कम लगेगा तो फिर से और थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। जो मुट्ठी वाला मोमन होता है वही डालना होता है। अगर आपको थोड़ी सी कड़क मठरी चाहिए तो आप मठरी में मोमन को कम कर सकते हैं। वन टेबल स्पून के करीब ऑयल और डालेंगे, अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। इस तरीके से देखिए मुट्ठी वाला मोमन होता है ना, वो बनाया है मैंने। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके सेमी सॉफ्ट आटा लगा लेंगे। जहाँ पर ज़्यादा ठंड पड़ रही है इस समय पे, वहाँ पर आप लोग हल्का सा वार्म वाटर ले लें, उससे माड़े आटे को। ना ही एकदम कड़क लगाएंगे आटे को, ना ही एकदम सॉफ्ट लगाएंगे। आप देख सकते हैं ना ही सॉफ्ट है ज़्यादा, ना ही एकदम कड़क है। तो अब इसको ढक करके रख देंगे। आटे को रखे हुए करीब आधा घंटा हो गया है। अब इसको हल्का सा फिर से मल लेंगे और आप देख सकते हैं ना ही ज़्यादा सॉफ्ट है और ना ही ज़्यादा कड़क है आटा। अब इसकी लोई तोड़ लेंगे। जितनी बड़ी बड़ी मठरी बनानी हो उसी हिसाब से लोई तोड़ लेंगे। इस तरीके से लंबी साइज़ में लोई बनाएंगे, अच्छी तरीके से मल करके, जिससे कि किनारे फटे ना इसके। और इसी तरीके से सारी लोई बना करके रख लेंगे। एक लोई को लेंगे पहले और लोई को भी ढक करके रखेंगे, जिससे कि लोई सूखे ना। इस तरीके से लोई को गोल घुमा करके लंबा कर लें। ये देखिए इस तरीके से। अब इसको बेलेंगे, हल्का सा प्रेस करेंगे और इसके बाद इसको बेलेंगे। तो देख सकते हैं आप मैं कैसे बेल रही हूँ, इसलिए मैंने चॉपिंग बोर्ड लिया है। इस तरीके से पतला बेल लिया है एकदम। अब इसको कट करेंगे। इसको इस तरीके से एक बराबर के दो कट किए हैं इस तरीके से। अब इसको जैसे चोटी बनाते हैं ना, इस तरीके से चोटी बनाएंगे। हल्का सा यहाँ से दबाते जाएंगे जिससे कि ज़्यादा उठे ना। ये इस तरीके से रखेंगे, पहले इसको रखेंगे, फिर इसको रखेंगे इस तरीके से, और फिर इसको रखेंगे इसके ऊपर इस तरीके से चोटी की तरह इसके से गूंथ लेंगे इसको। और जो लास्ट में बचेगा इसको इस तरीके से दबा देंगे और इसको रोल कर देंगे। तो ये रोज़ की तरह से बन जाएगा ये।
और आप चाहें तो इसको यहाँ से हल्का सा पानी लगा करके चिपका सकते हैं या इस तरीके से हल्का सा प्रेस करके दबा दें और इसको कट कर देंगे हाफ हाफ। इस तरीके से ये रोज़ तैयार हो जाएगा। रोज़ बन गया है और थोड़ा सा सिकने के बाद खुलता भी है तो बड़ा साइज़ हो जाएगा। आप चाहें तो और बड़े साइज़ का भी बना सकते हैं। और हल्का सा इस तरीके से खोल देंगे। सेम तरीके से बेल लेंगे, इसको कट कर लेंगे। बना करके रोज़ को ढक करके रखें। इसी तरीके से सारी मठरी बना करके रख लेंगे और फिर एकदम स्लो हीट पर सेकेंगे। ऑयल को गर्म करने के लिए रख देंगे। देखने में बहुत ही अच्छी लगती है और फटाफट बनती है, ऐसा नहीं है, बस एक बार प्रैक्टिस करने की ज़रूरत होती है। ऑयल गर्म हो गया है और गैस को एकदम स्लो कर देंगे। बिल्कुल स्लो हीट पर हमें मठरी को सेकना है, अंदर तक से मठरी अच्छी तरीके से सिक सकें। अब ऑयल में मठरी को डाल देंगे। मैंने गैस को एकदम स्लो कर दिया है और मठरी को भी ढक करके रखेंगे बनाने के बाद, जिससे कि मठरी सूखे ना। और सेम तरीके से और भी मठरी बना लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा फ्लावर आ रहा है, आप देख सकते हैं। एकदम स्लो हीट पर ही मठरी को सेकना है। देखिए कितनी अच्छी तरीके से मठरी सिक रही है, आप देख सकते हैं। इस तरीके से मठरी खुल जाती है अगर अच्छे से नहीं चिपकी होती है तो। बिल्कुल स्लो हीट पर ही सेकना है मठरी को। अगर तेज़ आंच पर सेकेंगे अंदर से मठरी कच्ची रह जाएंगी। हल्की सी गुलाबी होने के बाद मठरी को निकाल लेंगे। 10 से 15 मिनट करीब लग जाते हैं मठरी को सिकने में। तो इसी तरीके से आप सारी मठरी को बना लें। अब जो मठरी सिक चुकी हैं उनको निकाल लेंगे। जैसे ये मठरी अच्छी तरीके से सिक गई हैं, हल्की गुलाबी हो गई हैं, प्लेट में निकाल लेंगे। इतनी अच्छी डिज़ाइन आई है और झटपट बनने वाली रेसिपी है, लग रही है ना कितनी अच्छी। और आप इसको एक महीने तक भी रख सकते हैं। और सेम तरीके से सभी मठरियों को सेक लेंगे। एकदम क्रिस्पी हैं, दोनों तरफ से बहुत ही अच्छी तरीके से सिक गई हैं मठरियाँ। अंदर से एकदम कुरकुरी हैं, सॉफ्ट नहीं है, कच्ची नहीं है बिल्कुल भी। और इसी तरीके से सभी मठरी को सेक करके रख लेंगे और फिर अचार के साथ सर्व करेंगे इसको। ये देखिए कितनी अच्छी मठरी बन करके तैयार हुई है, आप देख सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें वीडियो को अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में। Stay happy and keep cooking. Thank you. और ऐसी नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए Somya's kitchen. बाय बाय, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।